बच्चों welcome again class eleventh so last class में हमने पढ़ा था सिग्निफिकेंट फिगर्स का मल्टीप्लिकेशन डिवीजन एडिशन और सब्ट्रैक्शन कैसे करते हैं। और हमने पढ़े थे रूल्स फॉर राउंडिंग ऑफ कि सिग्निफिकेंट फिगर्स का राउंड ऑफ कैसे करते हैं। ओके अब हम चल रहे हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, जो है लॉज ऑफ़ केमिकल कॉम्बिनेशन ठीक है तो केमिकल कॉम्बिनेशन कोई भी जो दो रिएक्टेंट्स होते हैं, कुछ कोई भी दो सब्सटेंस होते हैं, वो आपस में कंबाइन होते हैं तो उसके ऊपर बेसिस कुछ लॉज है। तो हम सबसे पहले सबसे फ़र्स्ट लॉ पढ़ रहे हैं law of conservation of mass तो law of conservation of mass क्या कहता है? It states that during any physical और chemical change the total mass of the products is equal to the total mass of the reactants ठीक है? तो ये क्या कह रहा है कि कोई भी फ़िज़िकल या फिर केमिकल चेंज होता है तो जो टोटल मास है प्रोडक्ट का, वो इक्वल होता है टोटल मास रिएक्टेंट के। ठीक है? कोई भी फ़िज़िकल या केमिकल चेंज होता है तो ये देखो, ये हम ले लेते हैं एक reaction A plus B convert हो रहा है सी प्लस डी के अंदर। ठीक है? तो ए प्लस बी क्या है? रिएक्टेंट जो चीज़ हम लेके चलते हैं जो आपस में कंबाइन होके कुछ बनाती है, जो चीज़ हम स्टार्टिंग में लेके चलते हैं, उनको हम बोलते हैं रिएक्टेंट्स और जिस चीज़ की फॉर्मेशन होती है, उसको हम बोलते हैं प्रोडक्ट्स ओके तो ए प्लस बी क्या है? रिएक्टेंट और सी प्लस डी प्रोडक्ट्स ठीक है? तो हमारा फ़र्स्ट लॉ क्या कह रहा है कि कोई भी फ़िज़िकल या केमिकल चेंज होता है, यानी किसी भी टाइप की रिएक्शन होती है तो जो टोटल मास है प्रोडक्ट का, यानी जितना अमाउंट बनेगा ना इसका प्रोडक्ट का, वो इक्वल होगा किसके total mass of the reactant के। वो रिएक्टेंट के टोटल मास के बराबर होगा। यानी कि अगर मान लो 10 ग्राम रिएक्टेंट हम लेके चले हैं मतलब इन दोनों का अमाउंट टोटल 10 ग्राम है तो जो प्रोडक्ट बनेगा उसका भी अमाउंट 10 ग्राम ही बनेगा। ठीक है? ऐसा नहीं है ये 10 ग्राम लिया, ये 8 ग्राम बन जाए, या ये बारह ग्राम लिया तो ये चौदह ग्राम बन जाए, ज़्यादा या कम नहीं होगा। टोटल मास जो है प्रोडक्ट का वो बराबर होगा टोटल मास रिएक्टेंट के इक्वल। ठीक है? तो और जैसे मान लो ये दो रिएक्टेंट हमने लेके चले तो ए प्लस बी तो हम मान लो ए हमने ले लिया एट ग्राम, बी हमने ले लिया टू ग्राम, ठीक है? तो सी प्लस डी में मान लो एक हम, हमने दे दिया फाइव ग्राम और फिर डी का हमसे पूछ लिया कितना आएगा एक्स ग्राम। तो हम क्या करेंगे? ला, हम करेंगे law applying law of conservation of mass. हम law of conservation of mass लगाएँगे जो क्या कहता है कि mass of reactant, total mass जो है रिएक्टेंट का वो इक्वल होगा टोटल मास प्रोडक्ट के। तो यानी एट प्लस टू ग्राम, ये क्या किसके हो गए? टोटल मास रिएक्टेंट का बराबर होगा टोटल मास प्रोडक्ट के। प्रोडक्ट का क्या क्या है? पाँच है और दूसरे का हमें पता नहीं, तो इसका टोटल टेन हो जाएगा, इधर फाइव प्लस एक्स, फिर टेन और ये फाइव इधर जाएगा तो minus is equal to x. अब इसमें से इसको माइनस कर लेंगे तो कितना आ जाएगा? फाइव। तो एक्स का कितना अमाउंट आ गया? फाइव ग्राम। एक्स हमारा आ गया फाइव ग्राम। ठीक है, तो law of conservation of mass क्या कहता है कि टोटल मास जो रिएक्टेंट का है उतना ही मास टोटल किसका होगा? प्रोडक्ट का। तो हमसे दो की अमाउंट दे दे और इधर एक की दे दे और एक की पूछ भी सकता है। तो अभी हम क्या law of conservation of mass लगाएँगे जिसमें टोटल मास ऑफ रिएक्टेंट और is equal to total mass of product. तो इसका सम करेंगे, फिर इसको इधर ला के माइनस कर लेंगे तो हमारी इसकी वैल्यू भी आ जाएगी। अब देखो टोटल करके देखो, एट और टू टेन ग्राम, इधर मास ऑफ रिएक्टेंट कितना है टेन ग्राम, इधर ये फाइव और ये भी फाइव, फाइव और फाइव टेन। तो दोनों साइड जो अमाउंट है, मास है रिएक्टेंट का और प्रोडक्ट का, वो इक्वल है। तो ये कौन सा लॉ है? फर्स्ट लॉ है law of conservation of mass. Okay, तो इसके बेसिस पे न्यूमेरिकल्स देखते हैं कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखो, if 6.3 gram of sodium hydrogen carbonate are added to 15 gram of C H three C double O H solution, यानी कि 6.3 ग्राम N A H C O three है हमारे पास। 6.3 ग्राम क्या है? N A H C O three are added, मतलब उसको ऐड कर रहे हैं, मिला रहे हैं to fifteen gram of C H three C double O H. किसके अंदर मिला रहे हैं? 15 gram C H three C double O H के अंदर उसको मिला रहे हैं। तो the residue is found to weigh, अब इन दोनों को मिलाया <clears throat> रिएक्टेंट्स को तो कुछ प्रोडक्ट बनेगा, उस प्रोडक्ट का नाम हमें नहीं दे रखा, ये लिखा हुआ है कि रेजिड्यू, कुछ भी बनेगा उसको रेजिड्यू बोला है, तो हम भी उसको रेजिड्यू लिख लेते हैं। The residue is found to weigh 18 gram, जो ये रेजिड्यू बनेगा ये कितना बनेगा? 18 gram. What is the mass of C O two released in the reaction. देखो ये दोनों इसके अंदर इसको ऐड किया, इन दोनों ने, ये दोनों रिएक्टेंट है, तो इन दोनों ने रिएक्ट करके कुछ प्रोडक्ट बनाया और साथ में सी ओ टू रिलीज हुई। ठीक है, ये कह रहे हैं ना what is the mass of C O two release in the reaction, यानी दोनों रिएक्टेंट जब कंबाइन हुए, जब कुछ प्रोडक्ट बनाया और साथ में सी ओ टू रिलीज हुई है, तो सी ओ टू कितनी रिलीज हुई है वो हमें बताना है, तो हम उसको मान लेते हैं एक्स ग्राम। ठीक है, अब हम क्या लगाएँगे, applying law of conservation of mass. तो हम law of conservation of mass लगाएँगे, जो क्या कहता है, mass of reactants is equal to mass of products, यानी जितना मास रिएक्टेंट का है वो इक्वल होगा प्रोडक्ट के मास के बराबर। तो रिएक्टेंट्स क्या है, ये N A H C O three और C S three C double H, इनका मास क्या है 6.3 ग्राम और 15 ग्राम, तो 6.3 प्लस 15, और मास ऑफ प्रोडक्ट ये रेजिड्यू कितना है 18 और सी ओ टू एक्स, तो 18 प्लस एक्स। अब इन दोनों का ऐड करेंगे कितना आएगा 15 और 6 21.3 और इधर 18 प्लस एक्स, तो ये 21.3, 18 को इधर ले आएँगे तो माइनस में इज इक्वल टू एक्स। अब इसको सब्सट्रैक्ट करेंगे कितना आएगा 3.3। तो एक्स जो है हमारा क्या आ गया, ये एक्स किसको माना था एक्स, सी ओ टू, तो सी ओ टू हमारी कितनी आ गई 3.3 ग्राम। ठीक है, यही हमसे क्वेश्चन में पूछा था कि what is the mass of C O two released in the reaction, तो कितना आ गया 3.3 ग्राम। ठीक है, क्वेश्चन में कह रहा था कि 6.3 gram N A H C O three added to 15 gram of C H three C double O H, यानी 6.3 ग्राम N A H C O three में 15 ग्राम C H three C double O H को हमें ऐड करना है, उसमें मिलाना है, तो कुछ भी प्रोडक्ट बनेगा जिसको रेजिड्यू बोला है और साथ में सी ओ टू रिलीज हो रही है। तो ये 6.3 ग्राम था, ये 15 ग्राम, और रेजिड्यू जो बना है इनके रिएक्टेंट जब कंबाइन हुए तो जो रेजिड्यू बना वो कितना है 18 ग्राम, और साथ में C O two carbon dioxide gas release हुई है, तो वो उसका अमाउंट बताना है कि वो कितनी रिलीज हुई है। ओके, तो हम लगाएँगे applying law of conservation of mass. <clears throat> तो mass of reactants is equal to mass of product. Law of conservation of mass क्या कहता है कि मास ऑफ रिएक्टेंट जो है वो इक्वल होते हैं मास ऑफ प्रोडक्ट्स के। तो हमने मास रिएक्टेंट का रखा six point, mass of reactant रखा 6.3 plus 15 is equal to 18 plus और सी ओ टू का एक्स, फिर इन दोनों का ऐड कर दिया 21.3, फिर ये 18 इधर आएगा तो माइनस में दोनों का सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा 3.3 ग्राम। ओके, सेकंड न्यूमेरिकल हम देखें तो देखो, when 4.2 gram of NaHCO3 is added to a solution of CH3COOH weighing 10 gram, यानी कि 4.2 ग्राम NaHCO3 को ऐड कर रहे हैं, कितना 4.2 ग्राम NaHCO3 को हमने ऐड किया है, is added to a solution of CH3COOH, तो CH3COOH के अंदर उसको ऐड किया है, और कितना है ये 10 ग्राम है, 10 ग्राम।
ठीक है, it is observed that 2.2 gram of CO2 is released to the atmosphere. The residue left is found to weigh 12 gram. तो इससे जो रेजिड्यू बना वो तो है 12 ग्राम, और CO2 कितनी रिलीज हुई है एटमॉस्फेयर में, 2.2 ग्राम CO2। तो बता रहा है कि show that these observations are in agreement with law of conservation of mass. तो ये जो हमारी ऑब्जर्वेशन है, क्या ये law of conservation of mass को सेटिस्फाई करती है? तो law of conservation of mass क्या होता है, अभी हमने करा था कि according to law of conservation of mass क्या होगा, mass of reactants is equal to mass of products. तो law of conservation of mass क्या होगा, मास ऑफ रिएक्टेंट और mass is equal to mass of product. तो अगर हम रिएक्टेंट का मास टोटल करें और प्रोडक्ट का मास टोटल करें और वो दोनों इक्वल आ जाए तो हम कहेंगे कि हाँ ये जो ऑब्जर्वेशन है ये, अ, this observation is in agreement with law of conservation of mass. Question में क्या कह रहा है कि क्या ये जो ऑब्जर्वेशन हमारी है ये law of conservation of mass को फॉलो करती है। तो हम देखेंगे करके कि मास ऑफ रिएक्टेंट अगर बराबर आ जाएगा मास ऑफ प्रोडक्ट के तो हम कहेंगे कि हाँ ये observation law of conservation of mass को फॉलो करती है। तो मास ऑफ रिएक्टेंट, रिएक्टेंट क्या क्या है, N A H C O three है और C H three C double O H है। तो इनका मास क्या है, 4.2 ग्राम है और 10 ग्राम है। तो 4.2 प्लस 10 और मास ऑफ प्रोडक्ट क्या है, 12 ग्राम और 2.2 ग्राम, 12 प्लस 2.2, तो इनको ऐड करेंगे कितना आएगा, 14.2 ग्राम, और इनको भी ऐड करेंगे तो कितना आएगा, 14.2 ग्राम। ठीक है, तो दोनों तरफ जो सम है हमारा मास है, रिएक्टेंट का मास भी 14.2 आया और प्रोडक्ट्स का मास भी 14.2 आया। ठीक है, तो दोनों बराबर आ गए, यानी जो ये हमारी ऑब्जर्वेशन थी जो क्वेश्चन में पूछा था वो हमारी एग्रीमेंट है, मतलब वो फॉलो कर रही है किसको, law of observation, law of conservation of mass को। तो हम लिखेंगे these observation are in agreement with law of conservation of mass. तो ये जो हमारी ऑब्जर्वेशन है वो एग्रीमेंट में है, मतलब वो फॉलो कर रही है किसको, law of conservation of mass को। ठीक है, तो इसी टाइप से इसके न्यूमेरिकल्स आते हैं। फर्स्ट लॉ है ये law of conservation of mass. ठीक है, इससे नेक्स्ट जो हमारे लॉ है वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। ओके।